दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। कल महाराष्ट्र में चुनाव है, महाराष्ट्र और झारखंड के अंदर, और इसके साथ साथ देश के उन राज्यों जिनके अंदर उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, पंजाब, कई और राज्य हैं जहां पर कि विधानसभा की कुछ सीटों पर उपचुनाव है और कुछ सीटों पर लोकसभा का उपचुनाव है। लेकिन इस चुनाव से पहले जो मौसम में थोड़ी गुलाबी सर्दी है, इस सर्दी में गर्मी भर दी है उस आरोप ने जो लगा है भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव vinod tawde पर। भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव vinod tawde पर आरोप लगाया है कि वो वोट के लिए नोट दे रहे थे। भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव जो महाराष्ट्र से ही आते हैं, जो पिछले दिनों हरियाणा के प्रभारी भी थे vinod tawde, उन पर आरोप लगाया है, लगाया गया है और वो आरोप लगाया है बहुजन समाज अघाड़ी पार्टी है, उस पार्टी के नेता और विधायक जो वहां से चुनाव लड़ रहे थे, उन्होंने आरोप लगाया और इस मामले में अब एफआईआर भी दर्ज हुई है। हालांकि vinod tawde कह रहे हैं कि यह साजिश है, लेकिन इस मामले में वहां से 9 लाख रुपए नकद बरामद भी किए गए हैं। आपको बताएं तो कल यानी कि बुधवार को महाराष्ट्र के अंदर मतदान होना है। मतदान की तमाम तैयारियां हैं, चुनाव आयोग ने तैयारियां की हुई हैं। चुनाव प्रचार बंद हो चुका है और इस समय चुनाव प्रचार बंद होने के बाद जो नेता सीधे संपर्क किया करते हैं वो आजकल दौर चल रहा है। और इस दौर के बीच में भारतीय जनता पार्टी की एक बैठक चल रही थी, बताया गया है, और उस मौके पर पहुंच गए हितेंद्र ठाकुर हैं। हितेंद्र ठाकुर बहुजन विकास अघाड़ी के नेता हैं। वो पहुंचे और उन्होंने आरोप लगाया कि नाला सोपारा जो क्षेत्र है, विधानसभा क्षेत्र नाला सोपारा से भाजपा प्रत्याशी हैं राजन नाइक, वो चुनाव लड़ रहे हैं भाजपा बीजेपी कैंडिडेट, और आरोप लगा कि वहां पर एक होटल है और होटल के अंदर विरार क्षेत्र का वो होटल है और होटल के अंदर भाजपा के जो राष्ट्रीय महासचिव हैं vinod tawde, आरोप लगा कि वो पैसे बांट रहे थे। मामले के अंदर इसमें कई वीडियो वायरल भी हुए और बहुजन विकास अघाड़ी के जो नेताओं ने वहां जाकर प्रदर्शन भी किया, नारेबाजी भी हुई और उसके बाद में चुनाव आयोग ने इसमें संज्ञान लिया, एफआईआर दर्ज हुई है। और एफआईआर दर्ज होने के बाद में vinod tawde सामने आए और vinod tawde ने कहा कि ये सब कुछ साजिश है। उन्होंने कहा कि सब के पीछे गंभीर और गहरी साजिश है जिसकी जांच होनी चाहिए। vinod tawde कहते हैं कि मैं नाला सोपारा में जो विधानसभा क्षेत्र है नाला सोपारा, वहां पर कार्यकर्ताओं की बैठक लेने गया था और कार्यकर्ताओं की बैठक के दौरान वहां आरोप लगा दिया कि हम पैसे बांट रहे हैं। उन्होंने कह रहे हैं, यानी कि vinod tawde कह रहे हैं कि वो जमीनी नेता हैं और वाकई vinod tawde पुराने नेता हैं। कह रहे हैं कि 40 साल से भारतीय जनता पार्टी में हूं, 40 साल से काम करता हूं और कहा है कि हम चाहते हैं कि इसकी निष्पक्ष जांच हो। अब इस सारे मामले को लेकर के राजनीति बहुत गर्म है। इस सारे मामले को लेकर के जहां जो शिकायत करता है जिन्होंने शिकायत की है, बहुजन विकास अघाड़ी के जो नेता हैं हितेंद्र ठाकुर, वो कह रहे हैं कि मुझे जानकारी मिली थी कि vinod tawde पैसे बांट रहे हैं, रुपए बांट रहे हैं, और जब वो पहुंचे तो लगभग तीन घंटे से ज़्यादा वहां पर हंगामा हुआ और इस समय तक उसके बाद में वहां पर पुलिस आई और इन्वेस्ट एफआईआर दर्ज हुई। अब इस सारे घटनाक्रम को लेकर के जो मैं आपको बता रहा था, राजनीति गर्म है। vinod tawde ने तो कह दिया, वो तो कह रहे हैं कि इसकी न्यायिक जांच करवाई जाए, इसकी गंभीरता से और गहनता से जांच हो। लेकिन अब इस सब पर जो राजनीति गर्म है उसमें राहुल गांधी ने सोशल मीडिया एक्स पर ट्वीट किया है। राहुल गांधी लिख रहे हैं सोशल मीडिया पर कि ये पांच करोड़ रुपया किसकी सेफ से निकला है। आप समझ रहे होंगे सेफ का मतलब, वो मोदी जी को टारगेट कर रहे हैं, कह रहे हैं मोदी जी ये पांच करोड़ रुपया किसकी सेफ से निकला है, क्योंकि मोदी जी ने एक नारा दिया हुआ है कि एक रहेंगे तो सेफ रहेंगे। महाराष्ट्र कांग्रेस के अध्यक्ष हैं नाना पटोले। नाना पटोले कह रहे हैं कि जो तावड़े का वीडियो वायरल हो रहा है और इस सारे मामले में चुनाव आयोग को पारदर्शी तरीके से काम करते हुए vinod tawde को गिरफ्तार करना चाहिए था। शिवसेना उद्धव गुट के नेता हैं संजय राउत, राज्यसभा सदस्य हैं। संजय राउत भी कह रहे हैं कि गृह विभाग की नजर आखिर कहां थी। वो कह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी के लोग कुछ खुश होंगे और कुछ कहेंगे साजिश है, भविष्य में तावड़े बड़े ना हो। संजय राउत कह रहे हैं कि जो तावड़े साहब कह रहे हैं कि साजिश है, तो फिर ये साजिश उन लोगों की है जो ये चाहते होंगे कि तावड़े कहीं किसी बड़े पद पर ना पहुंचे। आम आदमी पार्टी के सांसद संजय सिंह भला कहां चूकने वाले थे, बयान उन्होंने भी जारी किया। वो कह रहे हैं कि एमएलए खरीद करके महाराष्ट्र में सरकार गिराई थी पहले, और अब इस प्रकार से यानी कि जो नोट बांटकर वोट लेना चाहते हैं। इस सारे मामले पर जो भारतीय जनता पार्टी की IT cell के जो अध्यक्ष है, IT cell चलाते हैं अमित मालवीय, अमित मालवीय कह रहे हैं कि अगर विपक्ष के पास कोई ऐसे सबूत हैं तो उन्हें चुनाव आयोग के पास जाना चाहिए। यह साजिश है और चुनाव से 24 घंटे पहले हर नेता अपने बूथ का मैनेजमेंट देखता है। अमित मालवीय कह रहे हैं कि ये हमारे संगठन की बैठक थी जो होटल में चल रही थी और उसमें आरोप लगा रहे हैं दूसरी पार्टियों के लोग। अमित मालवीय कह रहे हैं कि महाराष्ट्र के अंदर महायुति जीत रही है, महाविकास अघाड़ी हार रही है और इसके चलते और निराशा के अंदर निराशा के चलते इस प्रकार के बयान दे रहे हैं। वैसे मैं आपको दोस्तों बताऊं कि चुनाव के अंदर चुनाव को प्रभावित करने के लिए पैसा बांटने का, शराब बांटने का, इसके अलावा अलग-अलग प्रकार के उपहार देने के आरोप हमेशा लगते रहे हैं। अब महाराष्ट्र में चुनाव चल रहा है तो वहां आरोप लग रहा है। इससे पहले हरियाणा में चुनाव हुए तो हरियाणा के चुनाव के अंदर भी कई नेताओं ने आरोप लगाए थे कि पैसा बांटा जा रहा है चुनाव के अंदर, चुनाव के अंदर पैसा बांटा गया, धनबल से चुनाव अपने तरफ खरीदने करने का प्रयास किया गया। सबसे बड़ी बात यह है कि क्या चुनाव के अंदर धनबल कितना मायने रखता है।
क्या चुनाव के अंदर मतदाताओं को प्रभावित करने के लिए वोट के बदले नोट जो बात चला करती है वो कितनी सच है? और आपको क्या लगता है कि क्या महाराष्ट्र की जो वीडियो जारी हो रहे हैं, क्या वहां पर वाकई वोटों के लिए नोट बांटे जा रहे थे, और या फिर जो भाजपा के नेता कह रहे हैं कि ये तो बूथ मैनेजमेंट की कार्यकर्ताओं की बैठक थी? ये तमाम वायरल वीडियोस पर और इन सबको देखते हुए आपको क्या लगता है कि क्या चुनाव को प्रभावित करने की कोई योजना चल रही थी? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।